हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं Bharat Singh आपके लिए लेकर आया हूं knowledge full video. तो दोस्तों, इस वीडियो को देखने से पहले आप मेरे चैनल bsrcm को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों, आज का टॉपिक रहेगा rcm स्क्रंच रोज़ शरबत। तो साथियों, आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना। जब आपका गला सूख रहा हो और आपको कुछ ठंडा पीने की जरूरत हो तो स्क्रंच रोज़ शरबत का स्वाद लाजवाब होता है और यह आपको तरोताजा कर देता है। पानी या दूध के साथ मिलाने पर इस आकर्षक शरबत का ठंडा और स्फूर्तिदायक प्रभाव होता है। इसका स्वाद सबसे अच्छा होता है। स्क्रंच रोज़ शरबत को इसकी खुशबू के साथ साथ इसके असाधारण स्वाद के लिए अत्यधिक महत्व दिया जाता है। इसमें ठंडक देने वाले गुण होते हैं जो आपको थकावट महसूस होने पर अत्यधिक ताजगी और ऊर्जा प्रदान करते हैं। स्क्रंच रोज़ शरबत एक बहुमुखी शरबत है जिसे ताज़ा शरबत में या दूध के साथ मिलाकर एक स्वादिष्ट ठंडा पेय बनाया जा सकता है। इससे कई तरह के ठंडे पेय पदार्थ तैयार किए जा सकते हैं जैसे लस्सी, मिल्कशेक, शरबत, गोला या यहां तक कि मिठाई भी। इसे पुडिंग या आइसक्रीम के साथ भी मिलाया जा सकता है। स्क्रंच रोज़ सिर्फ गर्मियों में ताजगी देने वाले पेय के रूप में प्रसिद्ध है। एक गिलास स्फूर्तिदायक पेय तैयार करने के लिए न्यूनतम मात्रा की आवश्यकता होती है। आपको 100 मिलीलीटर ठंडे पानी में सिर्फ 15 मिलीलीटर गुलाब सिरप मिलाना होगा और आपका स्वादिष्ट गुलाब शरबत आपके स्वाद को लुभाने के लिए तैयार है। ये गले की खराश को शांत करने में बहुत मददगार है। प्रमुख विशेषताएं: प्राकृतिक गुलाब की पंखुड़ियों से निर्मित। वर्षों से एक ट्रेंडी पेय और ठंडा पेय तैयार करने के लिए किसी विशेषज्ञता की आवश्यकता नहीं है। गले की खराश को शांत करने में मदद करता है। ठंडे पेय पदार्थ जैसे लस्सी, मिल्कशेक, शरबत, गोला या यहां तक कि मिठाई भी तैयार करें। यह आइसक्रीम या पुडिंग के साथ अच्छी तरह मिल जाता है। गर्मियों में ताज़ा पेय के रूप में जाना जाता है। शरीर को लंबे समय तक हाइड्रेटेड रखता है। सुगंध और असाधारण स्वाद के लिए अत्यधिक मूल्यवान। इसे तैयार करने के लिए अतिरिक्त चीनी की आवश्यकता नहीं होती है। तैयार करने और परोसने में त्वरित और आसान। प्रीमियम पैकेजिंग और भंडारण की सुविधा के लिए एक बोतल में पेश किया जाता है। प्रयोग करने में आसान। प्रयोग करने में आसान। स्क्रंच रोज़ शरबत तैयार करने में आसान पेय है। 15 मिली स्क्रंच रोज़ शरबत में 100 मिली ठंडा पानी मिलाएं। चाहे तो बर्फ के टुकड़े डालें और आपका ताज़ा स्क्रंच रोज़ शरबत आपकी प्यास बुझाने के लिए तैयार है। इसका लाभ उठाएं। अपने परिवार और मेहमानों को अनोखा स्वाद देने के लिए अभी स्क्रंच रोज़ शरबत ऑर्डर करें। I hope friends, you would have liked this video. To watch such knowledgeful videos, please subscribe my channel BSRCM. Thank you friends.